गाइस जी मेरे पास है KTM Duke 390। ये ना इंडिया की मोस्ट पावरफुल सिंगल सिलेंडर की मोटरसाइकिल है। तो आओ देखते हैं इसमें क्या मुझे पसंद आया और क्या नहीं पसंद आया, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि इसमें मुझे पसंद आई, कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो कि आपको जानना चाहिए जो मुझे नहीं पसंद आई। तो क्या क्या है, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो आपको प्राइसिंग बता दूं, तो ये duke 390 अभी के टाइम पर अगर आपको ख़रीदना है तो एक्स शोरूम प्राइस है 2.96 लाख, मतलब आप सीधा सीधा 3 लाख रुपए एक्स शोरूम आप बोल सकते हो। तो प्राइसिंग बहुत ज़्यादा है, बट अगर आप इसकी fit and finish, quality, looks सारी चीज़ें देखोगे ना तो आपको लगेगा नहीं कि प्राइसिंग बहुत ज़्यादा है। तो अभी स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो इसमें जो पहली चीज़ मुझे पसंद आई वो है इसका लुक्स। लुक्स ऐसा है भाई, आप कहीं से भी देखो बहुत ही शानदार लगती है, और जैसा इसका लुक है ना आपको किसी भी मोटरसाइकिल में इस सेगमेंट में तो एटलीस्ट नहीं मिलने वाला है। फ्रंट से आप देखो जो इसकी हेडलाइट है पूरा एलईडी का सेटअप है, बहुत ही कमाल का लुक देती है। यहाँ पे डीआरएल्स हैं और ये आप देख सकते हो बड़े से चंकी वाले मोटे से 110 सेक्शन के टायर हैं, डब्ल्यूपी के इन्वर्टेड शॉक एब्जॉर्बर्स हैं, बड़ा सा 320 एम एम का डिस्क देखने को मिलता है। इस साइड आओ, इसकी चैसी पूरी ओपन है और देख सकते हो अलग ही हाईलाइट हो रही है ऑरेंज कलर में। इसमें कलर के ऑप्शंस भी आपको भी बहुत सारे मिलते हैं। एल्यूमिनियम स्विंग आर्म है, यहाँ पे साइड माउंटेड एग्जॉस्ट मफलर है, और देखो इंजन कितना शानदार लग रहा है, काफ़ी हैवी इंजन है भाई, इंजन पूरा एक्सपोज्ड है। तो ये जो पूरा इसका साइड से एक्सपोज लुक है ना भाई, बहुत शानदार लगता है। तो पहली चीज़ इसकी लुक्स मुझे बहुत पसंद आई। सेकंड, इसमें कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो कि मुझे बहुत पसंद आए, वो क्या क्या है मैं आपको बताता हूँ। पहली चीज़ कि इसमें आपको ना एडजस्टेबल लीवर देखने को मिलता है, यहाँ से आप देख सकते हो दोनों लीवर एडजस्टेबल है। यहाँ से आपको चेक कराता हूँ, ये देख सकते हो। और इसी के साथ इसका जो टीएफटी क्लस्टर है ना वो मुझे बहुत पसंद आया। उससे पहले आपको कीज़ दिखा देता हूँ, ये देखो वेब की देखने को मिलती है, और ये है इसका क्लस्टर। ये ना देखो रेडी टू रेस लिखा आता है। ये कलर टीएफटी डिस्प्ले है और इसमें बहुत सारे फीचर्स है भाई, ये भी स्विचेबल है। और इसी के साथ यहाँ पे देखो ना बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, यहाँ से आप इसको टॉगल कर सकते हो, ये देखो आप, ठीक है, ट्रिप वगैरह देख सकते हो, क्लॉक है, और A B S super moto देखो, क्योंकि इसमें सुपर मोटो ABS देखने को मिलता है। यहाँ पे टेकोमीटर है, गियर पोजीशन इंडिकेटर है, स्पीडोमीटर है, है ना, यहाँ पे इंजन की डिटेल है, और बहुत कुछ फीचर है। ऐप से कनेक्ट कर सकते हो, ब्लूटूथ से कनेक्ट होता है, नेविगेशन भी दिखाता है, और ये देखो इंजन किल स्विच है। तो भाई यहाँ पे ना आपको बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे। हालांकि अभी ऐसी मोटरसाइकिल है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि फीचर्स इसमें सबसे ज़्यादा है, अभी ऐसी भी आपको मोटरसाइकिल मिल जाएंगी जो कि फीचर्स ज़्यादा देती हैं, बट अगेन वो उतनी रिलायबल नहीं लगती मुझे, क्योंकि नई नई ब्रांड की आ रही हैं, तो उनको अपन अभी यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे। तो सेकंड चीज़ मुझे ये पसंद आई। हाँ, इसी के साथ इसमें क्विक शिफ्टर भी देखने को मिलता है, बट अगेन बहुत सारे यूज़र्स का कहना है कि क्विक शिफ्टर उतना अच्छा नहीं है, उतना प्रिसाइज नहीं है, अच्छे से काम नहीं करता। तो वो एक चीज़ है, वो आप देख लेना, आप टेस्ट राइड लेना, और आप मुझे बताओ कमेंट बॉक्स में कि आपको क्विक शिफ्टर कैसे लगे। मुझे भी उतने अच्छे नहीं लगे, मतलब वो मज़ा नहीं है जितना कि होना चाहिए।
है ना, तो वो एक चीज़ है। तो भाई ये चीज़ें हैं जो कि मुझे पसंद आई। और बाकी सीट वगैरह भी सही है, पोस्चर वगैरह भी सही है, इससे आप लॉन्ग राइड भी कर सकते हो, तो वो भी एक फैक्टर है। आप अगर लॉन्ग राइड के लिए एक high performance single cylinder motorcycle search कर रहे हो तो बिल्कुल आपको ये पसंद आएगी, क्योंकि इसमें आप अपराइट बैठते हो, सीट में स्पेस भी बहुत है, ठीक है। परफॉर्मेंस तो आपको अच्छा मिलेगा ही, साथ ही साथ में आपको एक कंफर्टेबल राइडिंग पोस्चर भी मिल जाएगा। हाँ, सीट किसी किसी को हार्ड लग सकती है, बट वो आप मैनेज कर सकते हो आफ्टर मार्केट कुछ भी यहाँ पे सीट वगैरह लगा के। अभी देखो बाइक गंदी है, इसको आप इग्नोर करो क्योंकि जस्ट अभी सर्विस पे ही जाने वाली है इस वीडियो के बाद। हाँ, इसी के साथ एक और चीज़ मुझे इसकी पसंद आई, वो है इसकी ब्रेकिंग। अब इसकी ब्रेकिंग ऐसी है भाई कि मैं क्लियरली बोल सकता हूँ कि one of the one of the best नहीं बल्कि बेस्ट ब्रेकिंग है इस सेगमेंट में, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो बाइब्रे के कैलिपर्स हैं और 320 mm का आगे डिस्क है, 230 mm का पीछे डिस्क है। तो जो ब्रेकिंग है भाई ज़बरदस्त है, मतलब इतनी पावर दे दी है तो उसको कंट्रोल करने के लिए ब्रेकिंग भी अच्छी होनी चाहिए, तो जो कि इसमें दी गई है। तो कहीं से भी मतलब जो मैंने आपके स्टार्टिंग में बोला था ना कि आप इतने पैसे दे रहे हो तो आपको कॉस्ट कटिंग कहीं भी नहीं लगेगी, चाहे क्वालिटी में हो, चाहे फिट एंड फिनिश में हो, चाहे लुक्स में हो, चाहे ब्रेकिंग में हो, चाहे परफॉर्मेंस में हो। तो यही कुल मिला के मुझे इसकी सारी चीज़ें पसंद है। अब पसंद क्या नहीं है वो मैं आपको बताता हूँ। पहली चीज़ तो मुझे यही नहीं पसंद है भाई कि इसका जो क्विक शिफ्टर है, फीचर्स तो है बट उतना सही से काम नहीं करता। मुझे मैंने भी फील किया है और जो यूज़र हैं उन्होंने भी यूज़र रिव्यू बताया है। इसका यूज़र रिव्यू है A2Y मोटर राइड पे, तो वहाँ से आप देख सकते हो। और हाँ गाइज़, ये नया चैनल है, इसमें आपको बहुत सारे ऐसे ही छोटी छोटी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी, किसी भी बाइक के रिव्यू से रिगार्डिंग या यूज़र रिव्यू के शॉर्ट्स क्लिप भी देखने को मिल जाएंगे। तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। सेकेंड चीज़ कि भाई ये सिटी फ्रेंडली नहीं है। अब देखो बहुत सारे लोग इसको सिटी में यूज़ करते हैं, नो डाउट आप कर सकते हो, बट उतनी फ्रेंडली नहीं है क्योंकि इसका जो आरपीएम है बहुत फ्लक्चुएट करता है, हीटिंग प्रॉब्लम होने लग जाती है। और इसके साथ अगर आप पहली बार चलाओगे तो आपको सिटी में ऐसा लगेगा कि बार बार ये मतलब वो बंद होने वाली है, ऐसा कुछ आपको लगेगा। तो सिटी फ्रेंडली उतना नहीं है। रीज़न उसका यही है भाई कि इसका जो ट्यूनिंग है ना उस हिसाब से नहीं किया गया है, क्योंकि भाई इतनी पावर है इसमें 42 43 bhp की, तो वो थोड़ा सा आपको मैनेज करना पड़ेगा। अगर आप प्रॉपर सिटी के लिए सर्च कर रहे हो ना तो इससे बेहतर ऑप्शन है कि भाई आप duke 200 या duke 250 ले लो, उससे आप ज़्यादा सेटिस्फाइड रहोगे। हाँ, ये वीकेंड राइड अगर आप ये सब मिक्स करके लेना चाह रहे हो, हाईवे राइड वीकेंड राइड भी करोगे फिर आप ले सकते हो। तो ये हो गई। थर्ड चीज़ जो मुझे नहीं पसंद आई, अब नहीं पसंद आई मैं इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि आपको ये जानना चाहिए कि अगर आप बिगिनर्स हो ना तो ये बाइक आपके लिए नहीं बनी है, क्योंकि इसका जो पुल है भाई इतना ख़तरनाक है कि अगर कोई बिगिनर चला रहा है ना तो उसको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो पहली बात तो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ इसको चलाना आना चाहिए, तभी इसको ख़रीदो। पहली आपकी बाइक है तो आप मत ख़रीदो, है ना। उससे बेहतर है आप कोई दूसरी छोटी गाड़ी चलाओ कुछ दिन, फिर आप इसकी तरफ जाओ। तो ये भी आप समझ लो, क्योंकि भाई 43 bhp की पावर है, वेट वगैरह बहुत ज़्यादा भी नहीं है, तो वो सब चीज़ें जो है ना तो इसको कॉम्प्लीमेंट करती हैं, तो आपको बहुत शानदार ख़तरनाक पावर मिलती है, बस बिल्कुल ये रॉकेट बन जाती है। तो वो आप थोड़ा सा समझ लेना। इसी के साथ एक और चीज़ किसी किसी को प्रॉब्लम हो सकती है, वो है इसकी सीट हाइट। अब इसमें ना लगभग 820 mm के आसपास की सीट हाइट मिलती है। एग्जैक्ट सीट हाइट कितनी है आप स्क्रीन पर देख सकते हो, और मेरी हाइट है 5'8", तो 5'8 के हिसाब से देख सकते हो, ऐसा मेरा कुछ पॉस्चर है। मैं यहाँ पे स्पोर्ट्स शूज़ भी पहन के रखा हूँ, इसलिए मेरे पैर प्रॉपर टच हो रहे हैं। तो हाँ, अगर आपकी हाइट ना फाइव सिक्स या फाइव फाइव इस साइज़ के हो आप, इतनी लेंथ है आपकी, फिर थोड़ा सा आपको प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। हाँ, लेकिन यहीं पर अगर आप एडवांस राइडर हो फिर मुझे नहीं लगता कि हाइट बहुत मैटर करती है, बट बट अगर आप बिगिनर हो या इंटरमीडिएट राइडर हो तो हाइट डेफिनेटली मैटर करती है। तो वो आप थोड़ा सा इसको समझना, इसके लिए आपको टेस्ट राइड लेना पड़ेगा। जाओ शोरूम पे टेस्ट राइड लो और देख लो कि हाइट जो है आप मैनेज कर पाओगे कि नहीं। छोटा सा राउंड मार के बस यही है इस बाइक के बारे में। कुछ चीज़ें हैं जो मुझे बहुत पसंद आई, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क है। वीडियो अच्छी लगे लाइक करो, शेयर करो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो गाइस, क्योंकि ये नया चैनल है, बहुत सारे इसमें वीडियोज़ आपको देखने को मिलने वाली हैं। ठीक है, बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।